अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब का लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन दबा दीजिए। बाकी मैं मंडे टू फ्राइडे भी वीडियो अपलोड करता हूँ, तो चैनल पे बने रहिए। ये गोल्ड का डेली चार्ट है। उन्नीस सौ सत्तावन पे गोल्ड बंद हुआ। इनफैक्ट लास्ट पाँच में से चार दिन गोल्ड ब्लू में क्लोजिंग दिया है, जैसे कि आप देख सकते हो। यह है फ्राइडे, थर्सडे, वेडनेसडे, सिर्फ ट्यूसडे गोल्ड में एक थोड़ी सी मंदी आई थी, लेकिन मंडे ओपन हुआ था तकरीबन उन्नीस सौ इक्कीस के आसपास और फ्राइडे तकरीबन उन्नीस सौ अट्ठावन के आसपास क्लोजिंग दी है। तो तकरीबन छत्तीस से सैंतीस डॉलर के आसपास गोल्ड के अंदर तेज़ी आई है इस वीक में। एक अच्छा वीक था गोल्ड के लिए। हमारा भी गोल्ड का सिग्नल था बाई का, जिसमें ग्यारह बारह डॉलर प्रॉफिट किया हमने। पेड सिग्नल्स के लिए व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है और स्क्रीन पे भी है। बाकी आप Twitter और Telegram पे भी फॉलो कर सकते हो लाइव मार्केट के अपडेट्स के लिए, डेटा के अपडेट्स के लिए। English, if you are still finding this video for English then you can join my other channel, link is in description. I will be updating that in English as well. Now gold उन्नीस सौ सत्तावन में बंद हुआ है। गोल्ड में मेजर तेज़ी आई ये वेडनेसडे थर्सडे, जब फेड चेयरमैन ने बोला कि वो 0.25 से ज़्यादा 0.5 परसेंट भी रेट बढ़ा सकते हैं इन्फ्लेशन को टेम करने के लिए। लेकिन काफ़ी एनालिस्ट का और वॉल स्ट्रीट के एनालिस्ट का भी मानना है कि सिर्फ इंटरेस्ट रेट बढ़ा के इन्फ्लेशन को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। इनफैक्ट जिस तरीके से crude oil के प्राइस बढ़ते जा रहे हैं उस तरीके से इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना ऑलमोस्ट फेड के लिए आने वाले छः सात महीने में तो इम्पॉसिबल ही रहेगा। ऑफकोर्स फेड का ये मानना ज़रूर है कि अगस्त सितंबर तक इन्फ्लेशन पीक हो जाएगी और दिसंबर से इन्फ्लेशन शुरू घटना शुरू हो जाएगी। फेड चेयरमैन ने ये भी बताया था पिछली बार, अगर आपको याद हो मैंने ये कवर किया था, वापस से रिपीट कर देता हूँ कि दो हज़ार तेईस से इन्फ्लेशन कम होने के चांसेस हैं और दो हज़ार तेईस के अंत तक इन्फ्लेशन उनके काबू में आ जाएगी। तो अभी भी ऑलमोस्ट पौने दो साल बाकी हैं जब फेड की फेड के अनुसार उनका जो इन्फ्लेशन टारगेट है वो आए। सबसे बड़ी बात, ये सिर्फ उनके एस्टिमेट्स हैं, उन्होंने कोई कॉन्क्रीट नहीं बताया कि कुछ भी कॉन्क्रीट उनके पास अभी भी जवाब नहीं है कि सिर्फ इंटरेस्ट रेट बढ़ा के वो इन्फ्लेशन कैसे कंट्रोल करेंगे, जबकि इन्फ्लेशन तकरीबन आठ परसेंट के आसपास है। आठ परसेंट के आसपास तब है जब उसके अंदर crude oil के जो मेजर प्राइस है वो फैक्टर इन नहीं है। Crude oil का major in major factor in होगा नेक्स्ट मंथ अप्रैल में, जब अप्रैल में इन्फ्लेशन के नंबर्स आएंगे, because US के इन्फ्लेशन नंबर्स मार्च के शुरू में आ गए थे और यूक्रेन और रशिया की वॉर शुरू हुई थी फेब्रुअरी के एंड में। रशिया और यूक्रेन की वॉर का कोई भी मेजर अपडेट नहीं है, वॉर अभी भी चालू ही है, ना ही कोई ऐसा अपडेट है कि सीज़ फायर होने वाला है, ना ही कोई ऐसा अपडेट है कि बिल्कुल कीव पे रशिया का कब्ज़ा हो गया। तो उस एंगल से अभी कोई भी न्यूज़ नहीं है। एक और एंगल है इन्फ्लेशन के अलावा इंटरेस्ट रेट का। इंटरेस्ट रेट का मैंने आपको बता दिया कि फेड ने बोल दिया है कि आधा परसेंट भी रेट बढ़ा सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ी। उन्होंने ये भी बताया कि हो सकता है कि आधा परसेंट रेट बढ़ाने की ज़रूरत ना पड़े, but they are ready to increase interest rate if required. एक कमी जो फेड चेयरमैन और काफ़ी फेड के प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिख रही है, वो उन्होंने अभी तक क्लियर नहीं किया है कि जो उनकी एट ट्रिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की बैलेंस शीट है, जो ऑलमोस्ट डबल हुई है पैंडमिक के बाद, इतने बेल आउट दे के, इतने पैसे बांट बांट के, उसको कैसे कम करेंगे, उसका अभी तक उन्होंने ये नहीं दिया है कि उसको कम करने के लिए क्या करेंगे, because उसकी पेमेंट भी शुरू करनी पड़ेंगी। <laughs> इतने ज़्यादा बैलेंस शीट बढ़ गई है, तो उसका अभी कोई अपडेट नहीं दिया है। बाकी यूएस प्रेसिडेंट अभी यूरोप में है, उन्होंने अनाउंस किया था कि वो एक लाख यूक्रेनियन को सेटल करेंगे यूएस में refugee, as a refugee, but अभी भी उसके मतलब कुछ कॉन्क्रीट ना ही फेड की तरफ से आया है, ना ही अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से आया है कि कॉन्क्रीट जो एक, एक बोलते हैं ना कि हम ऐसा करेंगे तो ऐसा हो ही जाएगा, ऐसा ना ही इन्फ्लेशन को लेकर फेड की तरफ से है, ना ही यूक्रे यूक्रेन और रशिया की वॉर को लेकर वाइट हाउस की तरफ से है कि हम इस वजह से ऐसा कर रहे हैं और रोकेंगे। इनफैक्ट last week एक और डेवलपमेंट हुआ था रशिया की तरफ से। रशिया के प्रेसिडेंट ने बोला था कि कुछ अनफ्रेंडली कंट्रीज़ जो है उनको वो फोर्स करेंगे अब कि पैसा जो है गैस और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का वो अब रूबल्स में पे करें। उसके बाद ही रूबल्स में तकरीबन पंद्रह से बीस परसेंट तक का राइज आ गया था। तो जो रूबल्स को ऑलमोस्ट क्रश करने की कोशिश कर रही थी वेस्टर्न गवर्नमेंट्स, अब जो है रशिया के प्रेसिडेंट ने उन पे एक हिंदी में वो है सत्ते पे सत्ता मारने वाली बात हो गई है। नाउ कुछ महीनों में या उन्होंने बोला है कि जल्द ही शुरू करेंगे रबल्स में payment instead of euro and dollar. तो अब रबल्स में तेज़ी आना शुरू हो गई है। तो अब जो इकोनॉमी को क्रश करने की बात थी, अब in fact indirectly European country in Russia की इकोनॉमी को सपोर्ट करेंगी रादर देन क्रशिंग देम। तो एक पेज ये भी आया है last week, <laughs> तो उस पर भी ध्यान रखेंगे। अब बाकी रेजिस्टेंस सपोर्ट देखने से पहले देख लेते हैं मेजर कौन कौन से डेटा है नेक्स्ट वीक। सारे डेटा जो है इंडियन स्टैंडर्ड टाइमिंग के हिसाब से दूंगा और सिर्फ मेजर डेटा हम हाईलाइट करेंगे। मंडे को साढ़े चार बजे बैंक ऑफ इंग्लैंड के गवर्नर की स्पीच है, यूएस के ये दो डेटा है छः बजे।
ट्यूसडे जापान का अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, जब यूएसडी जेपीवाई में अपन ट्रेड करते हैं तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है। I hope हमारे पास ट्यूसडे को वो वाला ट्रेड ना हो। उसके बाद ट्यूसडे को जॉब ओपनिंग्स हैं यूएस की तरफ से साढ़े सात बजे आएंगी। कंज्यूमर कॉन्फिडेंस है, ये भी इंपॉर्टेंट होता है। Wednesday advance non farm payroll numbers है। ये नंबर्स तो पता नहीं क्यों लोग ये भेजते हैं, I literally don't have idea. Last एक डेढ़ साल से बहुत ही डिस्कनेक्ट है इन नंबर्स में, फिर भी advance non farm payroll numbers हैं। क्वार्टरली फाइनल जीडीपी है यूएस की, जीडी, जीडीपी इंडेक्स है और crude oil की इन्वेंट्री है। Thursday, Thursday German unemployment change है, यूरोप का अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, कोर पीसी इंडेक्स, ये वाला इन्फ्लेशन नंबर है जो फेड हमेशा अपने इन्फ्लेशन के काउंट में लेता है। वो सीपीआई नंबर नहीं काउंट करते हैं, वो कोर पीसी यानी ये वाला जो इन्फ्लेशन नंबर है हमेशा फेड इससे काउंट करता है इन्फ्लेशन कितनी है। तो ये आएगा थर्सडे को। इस इन्फ्लेशन के अंदर सिर्फ यही है कि इसके अंदर फ्यूल और फूड के प्रोडक्ट्स के दाम नहीं रहते हैं, बाकी पूरा वही वाला इंडेक्स है। उसके बाद थर्सडे आएगा unemployment claims, monthly income and spending numbers भी आएंगे। फ्राइडे आएगा main action day, non farm payroll numbers, unemployment rate and monthly average hourly earnings. तो ये डेटा है मेजर वाले। उसके बाद फ्राइडे को मैन्युफैक्चरिंग नंबर्स भी आएंगे यूएस की तरफ से। अब आते हैं चार्ट पे। अगर आपको लास्ट वीक का वीडियो याद हो तो मैंने आपको 1880, 1875 के आसपास का सपोर्ट दिया था। इवन दो 30-35 डॉलर ऊपर चला गया है गोल्ड, अभी भी सपोर्ट वही है। और वैसे mcx के लेवल मैंने कम्युनिटी पोस्ट में डाल दिए हैं, ज्वाइन का बटन दबा के आप देख सकते हैं। 399 दबाएंगे, 399 सेलेक्ट करेंगे तो आपको गोल्ड, silver, crude oil के लेवल दिखेंगे। 599 सेलेक्ट करेंगे तो कॉपर, जिंक और निकल के लेवल भी आपको दिख जाएंगे। चलिए इस वीक का रेजिस्टेंस सपोर्ट देख लेते हैं। 1880 यह है इस वीक का सपोर्ट। अगर 1880 टूटता है और गोल्ड उसके नीचे क्लोज दे देता है, ध्यान रखिएगा हम क्लोजिंग बेसिस की बात कर रहे हैं, अगर 1880 के नीचे क्लोज होता है तो 1840 और 1800 डॉलर तक जा सकता है। 2005 यह है एक रेजिस्टेंस, मेजर रेजिस्टेंस है। इसके ऊपर अगर क्लोज हो जाता है तो 2050 और एक नया लाइफ टाइम हाई भी आ सकता है। काफ़ी चांसेस है गोल्ड में नया लाइफ टाइम हाई आने के, तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा, सेलिंग से बचें। फ्रेश सेलिंग अगर आपको करनी है तो और पोजिशनल सेलिंग करनी है, ध्यान रखिएगा I am using a word positional. Positional selling करने के लिए आप वेट करें जब तक वीकली एनालिसिस वीक में वीकली एनालिसिस का ट्रेंड वीक में नहीं जाता है तो आप उन सेलिंग नहीं कर सकते हैं। बाकी इंट्राडे वीडियो में अगर आपको वीक दिखे तो सेलिंग का सोचा जा सकता है। पेड सिग्नल्स के लिए आपको पता ही है क्या करना है, WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में है। यह है silver का चार्ट।
silver भी चार दिन पॉजिटिव में थी और एक दिन ही नेगेटिव में थी। यह silver ओपन हुई थी चौबीस सत्तानवे के आसपास, हाई बनाया पच्चीस पिचासी के आसपास, क्लोजिंग दी है पच्चीस पचास से ऊपर। एक अच्छी पॉजिटिव क्लोजिंग दी है because पच्चीस पचास के ऊपर बंद हुई है। तो very good closing for buyers. तो रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है, आइए देख लेते हैं। तेईस पचास, that is the support. इसके नीचे अगर silver क्लोज दे देता है तो एक्सपेक्ट कीजिएगा बाईस डॉलर और इक्कीस डॉलर रेजिस्टेंस है। सत्ताईस डॉलर पाँच सेंट के ऊपर अगर क्लोज दे देता है तो ध्यान रखिएगा अट्ठाईस और तीस डॉलर भी silver ज़रूर जा सकता है। silver और गोल्ड दोनों पॉजिटिव चैनल में है, जैसे कि मैं पहले काफ़ी मई हफ्तों से बता रहा हूँ आपको, तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा कोई भी सेलिंग के पंगे ना लें इसके अंदर। अब आते हैं ऑयल पे। यह है crude oil, बहुत ही इंटरेस्टिंग चार्ट है crude oil के। एक सबसे बड़ी crude oil की बात यह है कि इसकी रेंज इतनी बड़ी है, ये देखो 95 से लेके 105 डॉलर, यानी तकरीबन 12% की तो सिर्फ एक कैंडल है। और सिर्फ ये एक कैंडल की बात नहीं हो रही है, ये मंडे की कैंडल देखो 104 से लेके 114 डॉलर, अगेन तकरीबन दस परसेंट, दस दस परसेंट के मूव्स अगर एक दिन में आएंगे तो वीकली एनालिसिस में तो लेवल्स बड़े होने तय हैं। तो वही ये वाले एनालिसिस में भी हो रहा है, तो please don't mind because the levels are very big, the range is very big, बहुत बड़ी रेंज है crude oil की। तो इसलिए अगर आप एक भी तरफ फंस गए इधर इन सेलिंग और बाइंग, तो निकलना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो कोई भी आप crude oil में ट्रेड करें तो प्लीज़ बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड ना करें। और ट्रेड लेने से पहले मेरा सुबह का वीडियो ज़रूर देख लें, मैं मंडे टू फ्राइडे भी वीडियो अपलोड करता हूँ। ट्रेंड को देख के ही ट्रेड लें, ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड लेना बहुत भारी पड़ सकता है, तो प्लीज़ ख्याल रखें। काफ़ी लोग crude oil में फंस रहे हैं, कुछ लोग बाइंग में फंस रहे हैं, कुछ लोग सेलिंग में फंस रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है। कुछ लोग 120 डॉलर पे बाइंग करके बैठे हैं तो कुछ लोग 100 डॉलर पे सेलिंग करके बैठे हैं। आपकी क्या सेलिंग बाई है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए आज का आ, मतलब इस वीक का रेजिस्टेंस सपोर्ट देख लेते हैं। 98 डॉलर का सपोर्ट है, अट्ठानवे डॉलर से नीचे अगर क्लोजिंग दे दी तो बयानवे डॉलर और चौरासी डॉलर तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है एक सौ सत्ताईस डॉलर बीस दस सेंट का। इसके ऊपर अगर क्लोजिंग दे दी तो एक सौ तीस डॉलर और एक सौ चालीस डॉलर तक। तो crude oil में ध्यान रखिएगा, बिल्कुल भी पंगे ना लें बिना स्टॉप लॉस के साथ। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। Telegram और Twitter पे भी फॉलो कर लीजिए लाइव मार्केट के अपडेट्स के लिए। पेड सिग्नल्स के लिए Whatsapp नंबर आपकी स्क्रीन पे है। कोई ट्रेड आपका फंसा हो तो नीचे बताइएगा। In fact Monday to Friday के वीडियो में भी कमेंट कर सकते हैं, I will try to reply that. अब मिलेंगे मंडे के वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।